वीडियो डिलीट के मामले में खान सर का जो विबाद अभी जूर पकरा हुआ है उस मामले में हमें लगा कि निशांद बर्मा जी से बात किया जाए कि क्या कोई क्रियेटर अगर किसी के बारे में बात किया जाता है कि अजय बोले से बात करना था खान सर के मामले में वीडियो डिलीट जो किया खान सर के दुवारा तो उसी मामले में बात करना चाहरे थे वीडियो डिलीट किया है वो तो किसी और का डिलीट किया है तो मैं चार्ज कहूं कोई ऐसा कर सकता है क्या वीडियो डिलीट जिसके बारे में अगर हमने किसी के बारे में जैसे कि आपके बारे में बात कर रहा हूं तो क्या आप उस वीडियो को कॉपी डाइट दे सकते हैं क् देखिए जहां पर मामला मुझे पता है कि बेगुजराई के एक पत्रकार है रंजीत कुमार उन्होंने किजी चैनल को इंटर्वी गया था नेजी चैनल और रंजीत तो है वो कुझ एक पत्रकार है जामिया के पड़ेश। उस वीडियो के बाद फिर एक एक एक्सपोज मीड यानिके घृतया जाते हैं उनका कुई भी content नहीं हुआ है और पर नहीं हो अगर किसी का infectionsdas इस्तिमाल ना हो अगर किसी काkumंट है कंचिचा ना क burial लेकिन आगर उसके मारे में बात कि जाये तो वो इसी की मापर्टी नहीं बन जाता भी जारान के दौर पर मैं अगर इस समय रहुल गांदी के बारे में को भी बात करो नो बात करो दियो कर टो खरो अच्छा होता है कि ऊए अच्छा जो इसमय कोर्ष थे nhi आपको बता यह ब्लूटिक के भी पैसे देने पड़ते हैं तो उनकी प्रिविलेजिस में जो होता है वो यह होता है कि अगर आप ऐसा कुछ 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 करते हैं तो सामने वाले को नोटिस जाता है बिना देखें फेस्बूक कोई देखने नहीं बैठता कि आपने जो कंप्ल दिया गया है वजिसा वो फेस्बूक को भी रिप्लाई कर सकता है और अगर उस नोटिस में लिखा है कि डायरेक्ट आप इमेल करें जिसमें कॉपी राइट लगाया है उसको इमेल करके भी अपनी बाजानकारी दे सकता है और पूछ सब्पा है क्या आपने क्यूं ऐसे कॉ लिया दे रहा था और मनीश कश्यफी जो टीम है सच तक पाली उसने मेरे ही वीडियो पे इस तरह से कॉपी राइट लगाया था और उसका मुझे एमेल आया था तो मैंने उसमें जबाब में उसको लिखता था मैंने का था कि अज़र तुमारी इतनी पटती है कि तुम ग्य अज़र पुछ साहने से, उसमें ठालीया फिश्समें, यह तो तब की बात है जबके चिसी का पॉपी राइट का एक वीडियो इस्तेमाल किया था, मैं माना मीं करता हूं, लेकिन इन वीडियो ने जो ङपी ऀडियो का इंटर्वbn जा बें उसका हौन बढ़ाया लगे गा浮 अगर उसके बारे में अगर हम बात किसी के बारे में अगर दूसे के बारे में बात भी करते हैं तब कि उसके पास मतलब option होता है कि वह copyright दे सकता है नहीं नहीं वैसा लीगल option नहीं है लेकिन प्लैट्फॉर्म करेगा तो पहले हटा दिया जाएगा वीडियो आपको मेसेज आ जाएगा एमेल आ जाएगा अब आप उससे डारेक्ली डील करिए अब आपस में बिढ़िए कि वह copyright कोई लगा सकता है काlaiOS नहीं लगा सकता है कानून जाएगे पिलिस मिड़ियो लेकिन प्लैटफॉर्म के नियम यह कहते हैं कि जिसे मेरे जो वेरिधाइब एकाउंट अलब अलब प्लैटफॉर्म के मेरे शजा नेते यह मेरे बात भी कर देते हैं तो मैं मान दीजियों ए लेकिन उसके बाद कानूनी प्रावधान आपके पास यह है उसके पूछ सकते हैं कि या तो मैं जवाब दूँगा या नहीं दूँगा जवाब आपको satisfactory मिलता है तो तो ठीक है अगर unsatisfactory जवाब मिलता है या कोई जवाब मेरे से नहीं मिलता है तो आप फिर छोटा creator तो इसे में डर जाएगा कि किसी के बारे में हम बात करते हैं वीडियो डिलीट कर वाद देगा बहुत मतलब मतलब असमंजस्ट में है चोटा creator कि कैसे कि किसी के बारे में बात भी करें क्यूंकि अगर copyright अगर दे तो channel सब्सक्राइब के लिए बहुत प्रोब्लम है आपके इस सवाल का जवाब मैं उत्तर भारत की उस्तर्ज पर देना चाहूंगा जो लोग बहुत आसानी से समझते हैं आपने का के चोटा लीगल नोटिस तो भेजा है रंजीत कुमार ने क्या लगता इस पर क्या होगा सर लीगल नोटिस देखना अच्छी बात है इससे यह रहता है कि सामने वाले को एक चांट बिलता है अपनी गलती समझ करके या तो अपना सुधार कर ले या फिर अगर उसने कोई ऐसा काम किया है कि भाई पर गुला वनने के लिकलता है तो उसकी मर्जी है अगर ऐसा बात रहत लीगल नोटिस देखना एक अच्छी बात है उसके बाद कानून के दर्वादे पुरे खुले हुए आपके बात नहीं किसके बिना भी हो सकता है डारेक्ट पुलिस में या पोर्ट में जा सकते हैं लेकि लीगल नोटिस देखना अच्छा कदम होता है कि आपने शाहरी गलत कर दिया है कि फैजल खान उस खान सब जो है आपके उन पर अन्य वीडियो है फैजल खान का इसमें वो आपको गैर चानूनी गैर समवेधानिक और कहते हैं राज्जी के खिलाफ कैसे जिते सरकार के खिलाफ जड़ाई वाली बात होती है इसमें लाइन और कोलाप्स हो जात क्या इसमें लीगल है सर कि लोग तो कहेंगा कि हर बात में निशान बर्मा सब को कहते हैं कि एने से ही लगा देना चाहिए मजाक नहीं होगा तो भाई देखे हमने जो अभी तक कहा है वह सची तो हुआ है हमने मनिश्व शक्ते मामले में पहयार की इस आलिमताब किया जाकर कि दरक्वास की एने से लगाने की लगाना इसी तरीके से जब मौनों माने सर अर्याना का लूओ वाला था उर्णाव वाला जो मैटर हुआ उसमें हमने अर्याना सरकार अजिस्तान सरकार को जो भी प्रेक्शित अपनी तरस देखिया उसका नतीजह आपने देखा नहां भी आदमी पकवास करना होना तो उसको खाली समझाया जाता है अगर कोई बड़े कद का हो जाता है तो फिर उसके बाद करता है तो फिर उसके पर कुतरने पढ़ते हैं हम लोग से चोटे क्रियाटर हैं थोरा सा आश्मंजस में हैं कि अगर खांसर के विरोध में कुछ भी चला जाएगा दिमर्टाइज हो जाएगा विडियो उड़ा देगा चोटा क्रियेटर जितना विए सब डरा हुआ है इस में में तो आप नहीं पता नहीं यह भी ओडियो डालेंगे चैनल पर पता नहीं खांसर के द्वारा क्या डिलिट कर दिया जाएगा अगर वो अगर वो आपका कॉपिराइट लगा देता है तरह पाते करने के लिए उसके केस को पिजेगा चार्सों बीसी का तरह जब कुछ इस्तिमाल नहीं किया तरह बारे में बात करना गुना है तुके प्रणान मंतरी और राश्पती ते बड़ा हो गया है इतना बड़ा अगर अगर किसी अगर इसी की प्रपरटी ते आप जबरन अधिकार दिखाते है या उसे रख लीत जबरन तो क्या होता है में और आप बात कानून में लिखा है किसी व्यक्ति के बारे मेरे about what तो उसके बाद अगर लगाता है कि तेरा क्या इस्तमाल कर लिया तो सर्विकास राज भी नहीं किया था कुछ इस्तमाल वह इस्तमाल तो वह भी नहीं किया था इसमें तो इसमें गुनेगार कौन हुआ प्रजा की रक्षा के लिए आपको प्लेट्फम ने ब्लू टिक वेरिफिकेशन के लिए कुछ प्रिविलेजिस कुछ अधिकारों के साथ दिया है तो आप उसका जलत इस्तिम्स तो नहीं करेंगे पुलिस वाला जाके किसी को बोली ऐसी तो नहीं मार देगा आपके पस कॉपिराइट है किसी प्लेट्फम का तो आप जहां कॉपिराइट नहीं है वहां भी मार देंगे और यह सोच करके अब उड़ जाना हमारी बद्दामी बन दूई अरे तुमने काम ऐसे घटिया की है कि तुम्हारा नाम नहीं बद्दामी हो दी चाहिए ज्यादा नो टंकी करोगे तो केस में केस भी करेंगे तुम्हारे पर जेल में भी डालेगे और जहां तक रही राश्टी सुरक्षा की बात जिस तरीके के तुमने वीडियो कुछ बनाए हैं मुख्यमंत्री जी बिहार को प्रिक्षित हो चुके हैं आगे की कारेवाइशी क जैली बहुत बहुत शुक्रिया शहार